हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का E-Learning With Durgesh में। गणित शिक्षण की इस महत्वपूर्ण क्लास में मैं मुकेश आप सभी का स्वागत करता हूं। फ्रेंड, पिछले क्लास में हम लोगों ने फ्रेंड डिस्कस किया था निगमन विधि के बारे में, साथ ही साथ विश्लेषण विधि के बारे में और उनसे बनने वाले जितने भी प्रश्न थे, कैसे कैसे प्रश्न परीक्षा में पूछे जा सकते हैं, क्या उसकी विशेषताएं हैं, क्या उसका महत्वपूर्ण गुण है और उसके बाद क्या दोष थे, ये सारी बातें हम लोगों ने डिटेल में चर्चा की थी और अच्छे तरीके से उसको समझा था। साथ ही साथ लैंड्समैन के कथन को भी बारे में हमने जाना था कि लैंड्समैन ने किस प्रकार से जो है परिभाषित किया है निगमन विधि को। तो ये सारी बातें हम लोगों ने पिछले क्लास में डिस्कस कर लिया था। आज एक नए शिक्षण विधि के बारे में हम लोग पढ़ेंगे जिनके माध्यम से जो है गणित शिक्षण किया जाता है। तो उस विधि का नाम है फ्रेंड प्रयोगात्मक विधि। जी हाँ, प्रयोगात्मक विधि के बारे में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यह हमारी पांचवी विधि है। इसके पहले चार विधि हम लोग पढ़ चुके हैं। कौन कौन सी विधि पढ़ चुके हैं इसके बाद एक बार थोड़ा सा रिवीजन कर लीजिएगा। पहली विधि हम लोगों ने पढ़ा था आगमन विधि, दूसरी विधि हम लोगों ने पढ़ा था संश्लेषण विधि, तीसरी हम लोगों ने पढ़ा था निगमन विधि और चौथी हम लोगों ने पढ़ा था विश्लेषण विधि। तो इन चार विधियों के बारे में हम लोग डिटेल में चर्चा कर चुके हैं। अगर जिन साथियों ने इस क्लास को नहीं देखा तो प्रीवियस क्लास को जाकर उनके बारे में जानकारी ले सकते हैं। उसके बाद आज हम लोग जो है नई क्लास को पढ़ेंगे, नए विधि को पढ़ेंगे जिसका नाम है प्रयोगात्मक विधि। तो चलिए पढ़ते हैं प्रयोगात्मक विधि के बारे में। तो क्या होता है प्रयोगात्मक विधि, नाम से ही स्पष्ट हो रहा है। सबसे पहले यदि आप प्रयोगात्मक विधि सुन रहे हैं, ठीक है, तो ध्यान में आपको आ जाना चाहिए, आपके माइंड में तुरंत ये चीज़ क्लिक करना चाहिए कि प्रयोगात्मक का वास्तव में अगर अर्थ देखा जाए सामान्य तरीके से किसका आता है, तो प्रयोगात्मक का मतलब प्रयोग करके। जी हाँ फ्रेंड, एक्सपेरिमेंट करके बच्चों को शिक्षण करवाना ही प्रयोगात्मक विधि का एक मूलभूत आधार है। मतलब इसमें हम क्या करेंगे, प्रयोग को जो है महत्व देंगे, एक्सपेरिमेंट को महत्व देंगे और उसी पर आधारित है हमारा प्रयोगात्मक विधि। तो चलिए देख लेते हैं क्या क्या बातें इसमें। तो प्रयोगात्मक विधि यह विधि है जिसमें शिक्षक छात्रों को सर्वप्रथम तथ्यों, नियमों, सिद्धांतों का ज्ञान कराता है। बाद में शिक्षक छात्रों को नियमों अथवा सिद्धांतों के प्रयोग के द्वारा सिद्ध करने की विधि को बताता है। चलिए फ्रेंड, वही सारी बातें हैं जो अभी तक हम लोग पढ़ते आए हैं। इसमें उसी का एक विस्तारित रूप, एक एक विस्तारित रूप, एक सुस्पष्ट रूप हमें जो है यहाँ पर बताया गया है। क्योंकि चीज़ें तो वही है, एक दूसरे से रिलेटेड, क्योंकि क्या है, थोड़ी थोड़ी परिवर्तन सब में हुआ है, थोड़ा थोड़ा सा चेंजिंग हुआ है और वही हमको जो है एक नई विधि के रूप में पढ़ने को मिल रहा है और पढ़ रहे हैं हम लोग जो है। देखिए इसमें क्या करना है, इसमें भी पहले ही विधियों की तरह प्रक्रियाएं हो रही हैं, बस थोड़ा सा इसमें डिफरेंट क्या है देखिए ज़रा देखते हैं फिर से। तो प्रयोगात्मक विधि यह विधि है, सॉरी वह विधि है जिसमें शिक्षक छात्रों को सबसे पहले क्या कर देता है, नियमों के बारे में, तथ्यों के बारे में, सिद्धांतों के बारे में और सिद्धांतों के बारे में ज्ञान कराता है। अगर आप रिकॉल कर पा रहे हैं तो ये जो नियम था फ्रेंड, ये किसमें था, हम लोगों ने निगमन विधि में ये चीज़ जाना था कि निगमन विधि में जो शिक्षक होता था वह सर्वप्रथम बच्चों को नियमों, सिद्धांतों, तथ्यों का ज्ञान कराता था। तो जस्ट इसी में, इसमें भी यही चीज़ रहा है, इसमें भी क्या करा है शिक्षक सर्वप्रथम बच्चों को नियमों, सिद्धांतों, तथ्यों के बारे में संज्ञान करा देता है।
तत्पश्चात वह उन नियमों, उन सिद्धांतों, उन प्रयोगों को सिद्ध करने की विधि को बताता है कि जो नियम, जैसे आपने फॉर एग्जांपल जैसे कक्षा में उसने भाग के लिए नियम बना दिया कि किस प्रकार से भाग की प्रक्रिया आपको करनी है, भाग की संक्रिया आपको करनी है, तो शिक्षक उसको बताने के पश्चात उसका यह कर्तव्य बनता है कि वह बच्चों को भाग की अवधारणा को विभिन्न सरल तरीके से जो है स्पष्ट करे, तभी इस नियम का पूर्ण रूप से पूर्ण रूप से इम्प्लीमेंट या पूर्ण रूप से जो है नियम लागू होगा। यदि शिक्षक उसके सिद्धांतों को बच्चों तक, बच्चों के बोध तक पहुंचाने में असफल रहता है तो यह विधि भी असफल हो जाती है। तो उसका मूल कर्तव्य यह बनता है कि जिस विधि, जिस भी नियम, जिस भी तथ्य के बारे में, जिस भी सिद्धांत के बारे में शिक्षक ने छात्रों को अवगत कराया है, छात्रों को उससे परिचय करवाया है, उस विधि के बारे में सरल शब्दों में उस सिद्धांत को उसको समझाने का परम कर्तव्य है, परम दायित्व है। तो वही काम यहाँ पर करना है कि सिद्धांतों को प्रयोग द्वारा सिद्ध करने की विधि को बताता है कि जैसे जैसे यदि फॉर एग्जांपल हम लें तो जैसे भिन्न की संरचना के बारे में यदि हमने बता दिया कि एक बटा दो हमने उसको बता दिया कि कोई भी भाग, अगर कोई भी वस्तु को हम दो हिस्सों में बांटते हैं तो उसके भिन्न को लिए हम एक बटा दो लिखते हैं। तो एक बटा क्यों लिखते हैं, इसके लिए हम क्या करेंगे, विभिन्न प्रकार के चित्रों का सहारा लेकर हम उसको जो है अलग अलग भागों में बांटकर उसको बताते हैं कि यदि दो भागों में बांटेंगे तो उसके लिए क्या भिन्न हम लिख सकते हैं, यदि तीन भागों में बांटेंगे तो क्या लिख सकते हैं, यदि चार भागों में बांटेंगे तो क्या लिख सकते हैं। मतलब इस प्रकार से भिन्न की अवधारणाओं के लिए विभिन्न प्रकार के उदाहरणों का सहारा लेकर उसके लिए हम भिन्न की संकल्पना को बेहद सरल बनाते हैं, तब जाकर हम अपनी प्रयोग सॉरी प्रयोगात्मक विधि के का जो उद्देश्य होता है उसकी प्राप्ति कर पाते हैं। जी हाँ, इसके बाद छात्र प्रयोग करते हैं, इसके बाद छात्र प्रयोग करते हैं, मतलब हमारे द्वारा बताए गए नियमों को, सिद्धांतों को, तथ्यों को छा जो छात्र होते हैं वो आत्मसात करते हैं। क्योंकि हमने क्या किया, जो नियम और जो छात्र, जो नियम, जो तथ्य और जो सिद्धांत बच्चों को बताए हैं उनको आ, उनके मस्तिष्क में आत्मसात करवाने का जो मेरा कर्तव्य है उसको हम लोगों ने पूरा किया है। तत्पश्चात क्या करते हैं, जब बच्चे इन नियमों, इन सिद्धांतों, इन तथ्यों को सीख जाते हैं तो वह इसका प्रयोग करते हैं अपनी समस्याओं के समाधान में। जैसे हमने भिन्न की अवधारणा की समझ उनको कराई है, भिन्न के तथ्यों से परिचित करवाया है और अच्छे तरीके से उनके बोध में वह चीज़ें हम लोगों ने क्या कर तरीके से एक तरीके से उनके बोध में वो चीज़ें उनके संज्ञान में पूरी तरीके से ला दिया है। उसके पश्चात बच्चे क्या करते हैं, उसका प्रयोग क्या करते हैं, उस प्रकार की समस्याओं के समाधान में करते हैं और यह इसका लाभ होता है। क्योंकि यही तो हमारा उद्देश्य है कि हम उनको प्रयोगात्मक विधि के द्वारा जो चीज़ें बताएं वह चीज़ें वह उसका प्रयोग कर सकें, तभी तो हम अपने उद्देश्य में सफल होंगे। अगर ये चीज़ बच्चा नहीं कर पाता है तो हम अपने उद्देश्य की प्राप्ति नहीं कर पाते हैं।
आगे समय समय पर शिक्षक छात्रों की मदद भी करता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि जो चीज़ें हम बताएं बच्चे एक बार में भी सीख जाएं, लेकिन हाँ, जैसे हम लोगों ने हंड्रेड परसेंट कोई चीज़ बताई तो बच्चा एक बार में लगभग लगभग फिफ्टी परसेंट तो सीख जाना चाहिए। इस प्रकार का हमको जो है इस प्रकार से आ, हम लोग को अपने सिद्धांत को बताना चाहिए कि लगभग एक बार में यदि बच्चा सीख, अगर कह सकते हैं कि नॉर्मल बच्चे को लेते हैं, अगर हम लोग जो है एक औसत बुद्धि के बच्चे को लेते हैं तो नॉर्मल हो क्या फिफ्टी परसेंट सीख जाना चाहिए। अगर एक बार में फिफ्टी परसेंट सीख जा रहा है तो दूसरी बार में समथिंग एट्टी परसेंट तो सीख सीख ही जाएगा। इसलिए कह रहा है ना कि जब छात्र इसका प्रयोग करेंगे तो समय समय पर समय समय पर जहाँ पर भी उनको समस्या होगी, जहाँ पर भी कठिनाई उनको होगी, तो शिक्षक उनकी मदद करेगा। इस प्रकार की अवधारणा भी हमें जो है विकसित करनी होती है, क्योंकि क्या होता है कि सभी बच्चे हम लोग जानते हैं कि जो कक्षा होती है वह व्यक्ति भिन्नता से भरी होती है। सभी बच्चों का बुद्धि स्तर, रुचि और मानसिक योग्यता एक जैसी नहीं होती है। सभी बच्चे अलग अलग तरीके से सोचते हैं, अलग अलग तरीके का उनका बुद्धि लब्धि होता है, अलग अलग तरीके से समझने की उनकी क्षमता होती है और अलग अलग चिंतन और तर्क करने की अवधारणा और क्षमता उनमें विकसित होती है। तो इस प्रकार हमारा ये दायित्व बनता है कि हम क्या कर सकते हैं कि बच्चों को सिद्धांतों को समझने में, उसका प्रयोग करने में जिस जगह पर कठिनाई हो रही है वहाँ उनकी सहायता करें। अंत में बालक द्वारा, अंत में हम फ्रेंड क्या करते हैं कि बालक द्वारा प्रयोगों, बालक के अंत में बालक प्रयोगों द्वारा नियमों को सिद्धांतों की सत्यता की जांच करते हैं। जी हाँ, जब हम उनको फ्रेंड नियम व सिद्धांतों को बता लेते हैं और वह उसका आत्मसात कर लेते हैं, साथ ही साथ समस्या के दौरान उसकी आ, उसका समाधान मतलब उसका प्रयोग करके समाधान भी ढूंढ लेते हैं, तब हम क्या करते हैं उनके द्वारा नियमों और सिद्धांतों की सत्यता की जांच भी करवाते हैं कि जो चीज़ें आपने सीखा वास्तव में वो चीज़ सही है या गलत है, उसको तोड़ के मरोड़ के अच्छे तरीके से हम उसकी सत्यता की भी जांच करवाते हैं। यदि ये चीज़ ऐसे होता तो क्या होता, यदि वो चीज़ ऐसे होता तो क्या होता। इस प्रकार के बनने वाले सभी प्रश्नों का भी समाधान हम लोग उनके माध्यम से उसका उत्तर निकलवाते, तब जाकर हम लोग अपने जो है विधि को कंप्लीट बनाते हैं। आगे बढ़ेंगे फ्रेंड, प्रयोगशाला विधि में वास्तव में आगमन विधि का ही विस्तृत रूप माना जाता है। जी हाँ फ्रेंड, प्रयोगशाला विधि वास्तव में आगमन विधि का ही एक विस्तृत रूप माना जाता है। ठीक है, जहाँ छात्र स्वयं करके सीखता है तथा छोटे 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 प्रयोगों के माध्यम से किसी बड़े निष्कर्ष तक पहुँचता है, किसी बड़े निष्कर्ष तक पहुँचता है। कहने का मतलब फ्रेंड क्या होता है कि इसमें क्या होता है, हम लोग छोटे छोटे स्तर में छोटे छोटे भागों में बांट कर चीज़ें को बांट कर जो है बच्चों को सिखाते हैं। जब छोटी छोटी चीज़ों को सीखता है तब जाकर वह किसी बड़े बड़े आकृति, बड़े मतलब कह सकते हैं बड़े नियम का की जानकारी तक वह पहुंचता है और बड़े नियम का संज्ञान उसके अंदर हो पाता है। जैसे क्या होता है फ्रेंड, एक एग्जाम्पल के तरीके से आप समझ सकते हैं। जैसे हम लोग क्या करते हैं, अगर छोटे कक्षा में हम लोग शिक्षण करने जा रहे हैं और इस विधि का सहारा ले रहे हैं तो इस विधि से हम लोग क्या करते हैं, जोड़ की अवधारणा पढ़ाते हैं, घटाने की, गुणे की, भाग की, मतलब इन अवधारणाओं को पढ़ाने के बाद क्या करते हैं हम लोग निष्कर्ष पर पहुँचते हैं सरलीकरण। ठीक है, इन सभी का सहारा लेकर हम लोग जो निष्कर्ष पर पहुंचा तो सरलीकरण चैप्टर है। मतलब सरलीकरण चैप्टर में क्या है कि इन सभी जोड़, घटाना, गुणा, भाग, इन सभी संक्रियाओं को एक साथ जो है बच्चों को आ, कर हम लोग बच्चों का आत्मसात करवाते हैं, बच्चों को समझाते हैं, बच्चे इसका जो है निष्कर्ष निकाल पाते हैं। तो ये हमारा हुआ कि छोटे छोटे चीज़ों को हम लोग प्रयोग के माध्यम से बड़े निष्कर्ष तक पहुँचते हैं। मतलब जोड़ की संकल्पना अवधारणा हमने समझाई, घटाने की समझाई, गुणे की समझाई और भाग की समझाई। तत्पश्चात जो एक बड़े अवधारणा की तरफ हम लोगों ने हम लोग पहुँचे वह है सरलीकरण। मतलब अब सरलीकरण में हम लोग सारे सभी चीज़ों का मतलब जोड़, घटाना, गुणे, भाग सबका एक साथ प्रयोग करेंगे तो ये हमारा बड़ा निष्कर्ष है। I hope आप समझे समझ चुके होंगे कि किस प्रकार से हम मतलब हम बच्चों को समझाएंगे और किस प्रकार से उसका जो है प्रयोग हम उनको बताएंगे, कैसे वो प्रयोग उसका करेंगे। आगे गणित की प्रयोगशाला का अर्थ क्या होता है फ्रेंड? जैसे हम लोग जन जनरली क्या होता है, प्रयोगशाला के सेंस में हम लोग जो है विज्ञान की समझते हैं कि विज्ञान के लैब से मतलब प्रयोगशाला में जो भी प्रयोग के द्वारा बच्चों को सिखाया जाता है, जनरली उसी अर्थ में प्रयोगशाला को लिया जाता है। लेकिन यदि बात गणितीय प्रयोगशाला की होती है तो उसके संदर्भ में हम लोग नापतौल को, नापतौल द्वारा स्वयं कार्य करके सीखने की, ठीक है, नापतौल के द्वारा स्वयं करके सीखने अंतः प्रयोगशाला विधि, अतः प्रयोगशाला विधि द्वारा बच्चों बालक स्वयं करके ज्ञान अर्जित करता है। यह विधि निम्न सिद्धांतों पर कार्य करती है। ठीक है फ्रेंड, मतलब कहने कहने का इनका यह है कि जिस प्रकार से विज्ञान के विषय वस्तु में बालक क्या करता है, विभिन्न प्रयोगों के माध्यम से तथ्यों को सीखता है, उसी प्रकार हम अगर गणित के संदर्भ में बात करें तो क्या करता है, विभिन्न प्रयोगों के माध्यम से वह नियमों को सीखता है, जिनके माध्यम से वह गणितीय समस्याओं को हल करता है। जी हाँ फ्रेंड, और इसमें होता क्या है कि इसमें प्रयोगशाला विधि, प्रयोगशाला विधि का मतलब क्या होता है कि नियमों का प्रयोग करना, बार बार क्या है उसको उसका यूज करना और उसके बाद समस्याओं का समाधान करना। जब बालक ऐसा करता है तो उसमें स्वयं करके सीखना, जी हाँ फ्रेंड, करके टू करके सीखना, learning by doing, learning by doing, इस प्रोसेस का उसमें विकास होगा। मतलब चीज़ों को करके सीखना। जब बालक किसी भी किसी भी समस्या का समाधान करके, मतलब समस्या का समाधान खुद से जो है ढूंढ कर करते हैं, तो उस चीज़ में जितनी मतलब जितनी जितना संज्ञान उसका डेवलप होता है उतना किसी के बताए या किसी के समझाए से नहीं होता है। ठीक है, तो इसलिए फ्रेंड करके सीखने की जो भावना का विकास इसमें होता है। और इस ये जो सिद्धांत है, ये जो हमारी विधि है, वह निम्न सिद्धांतों पर कार्य करती है। कौन कौन से सिद्धांत है इसको देख रहे थे। ये सिद्धांत हमारे लिए बेहद इंपॉर्टेंट है क्योंकि सीधे तौर से हमसे प्रश्न पूछा जा सकता है। चलिए एक एक करके इन सिद्धांतों को देखते हैं और इन सिद्धांतों के बारे में चर्चा भी करेंगे।
चलिए देखेंगे सिद्धांत के बारे में। तो पहला है करके सीखना। करके सीखना हम लोगों ने पहले ही इसके बारे में डिस्कस किया है। करके सीखना का मतलब लर्निंग बाय डूइंग, मतलब किसी भी कार्य को, किसी भी समस्या को, किसी भी कार्य को हम लोग कर, मतलब किसी भी समस्या को का हम लोग समाधान खुद से करें और उसके बाद उसके हल तक पहुँचें। तो ये हमारा जो प्रोसेस हो जाएगा ये लर्निंग बाय डूइंग हो जाएगा। मतलब हमने क्या है, हमको नियमों, तथ्यों, सिद्धांतों की जानकारी हो गई, उसको आधार बनाएंगे। आधार बनाने के बाद उनसे मिलती हुई समस्याओं का यदि हम समाधान खुद से करते हैं तो ये हमारे लर्निंग बाय डूइंग प्रोसेस को डेवलप करता है। मतलब करके सीखने की जो प्रवृत्ति है उसको बढ़ाता है, जिससे हम क्या करते हैं, भविष्य में अपनी समस्याओं का समाधान खुद से ढूंढने के लिए प्रयासरत रहते हैं। पहला निरीक्षण से सीखना, दूसरा सॉरी दूसरा है निरीक्षण से सीखना। पहला हो गया करके सीखना, दूसरा हो गया निरीक्षण से सीखना। निरीक्षण से सीखना सीखने का मतलब होता है फ्रेंड कि ऑब्जर्वेशन मेथड से किसी भी चीज़ को सीखना। मतलब क्या है कि नियमों का अच्छे तरीके से आकलन करना, अच्छे तरीके से देखना, उसके बाद उसके विषय में कंप्लीट ओवरव्यू लेना। मतलब किस प्रकार की समस्या है, कौन सा यहाँ पर हमारा नियम प्रयोग प्रयुक्त में आएगा, कौन सा सिद्धांत हम यहाँ पर लगा सकते हैं, किस प्रकार का तर्क इस समस्या का समाधान बन सकता है, इस तमाम बातें निरीक्षण के द्वारा ही साबित की जा सकती हैं और उसकी कोई भी अन्य पद्धति नहीं। तो इसलिए इस विधि द्वारा बालक में निरीक्षण निरीक्षण करके सीखने की भी का भी की प्रवृत्ति का भी विकास होता है। आगे मूर्त से अमूर्त की ओर संज्ञान करना। ठीक है फ्रेंड, मूर्त से अमूर्त की ओर संज्ञान की अवधारणा विकसित करना। कहने का मतलब फ्रेंड क्या होता है, इस इस विधि द्वारा बालक क्या करता है कि जो नियम, जो सिद्धांत और जो भी तर्क उसको बताए गए हैं उनको वह आधार बनाता है। उसके पास जो नियम, मतलब जो समस्या और कह सकते जो जिन समस्याओं को उसने कभी भी मतलब उससे परिचित नहीं हुआ है, उस प्रकार की अमूर्त समस्याओं का समाधान ढूंढता है। इस प्रकार हम लोग कह सकते हैं कि वह मूर्त चीज़ों के सहारा से अमूर्त चीज़ों की का हल ढूंढने का प्रयास करता है। तो इसलिए कह सकते हैं कि अमूर्त से अमूर्त की ओर, मूर्त से मूर्त के अमूर्त की ओर समस्या का समाधान की अवधारणा भी इसके द्वारा इसमें विकसित की जाती है। जी हाँ फ्रेंड, मूर्त अमीर को और आप एग्जाम्पल के तौर पर समझ सकते हैं। जैसे हम लोग क्या कर सकते हैं कि बच्चों को जैसे हमने कुछ चीज़ें सिखा दी, जैसे मान लीजिए कि कक्षा एक का बच्चा है, ठीक है, कक्षा एक का बच्चा है और उसको हमने क्या किया कि एग्जाम्पल में हमने मूर्त रूप में उसे क्या है, कुछ वस्तुओं के सहारा से हमने उसको गिनती की अवधारणा विकसित कर दी, गिनती की अवधारणा विकसित कर दी। जैसे मान लीजिए पहले हमने वस्तुओं का सहारा, जैसे हम लोग क्या करते हैं कक्षा को रुचिकर बनाने के लिए पहले उदाहरणों का प्रयोग करते हैं कि उदाहरणों के माध्यम से हम क्या करते हैं चीज़ों को बच्चों के मस्तिष्क में क्या करते हैं हम लोग उसको उस वस्तु को लेके आते हैं कि जिस प्रकार से हम अपनी अवधारणा तक पहुंच सकें। तो ऐसे कुछ वस्तुओं को लेते हैं जिनके माध्यम से हम बच्चों को जो है संज्ञान में लाते हैं कि हम जैसे मान लीजिए एक बच्चा दिखाएंगे या मतलब कोई वस्तु है, जैसे मान लीजिए डस्टर हो गया या चाक हो गया या जो भी वस्तुएं हमारे कक्षा में उपस्थित हैं उन सभी का हम सहारा लेकर उसको क्या करेंगे, एक वस्तु दिखाएंगे या दो वस्तु दिखाएंगे, फिर तीन, फिर चार, ऐसे ऐसे वस्तु को दिखाएंगे और उसके बाद उसके बारे में उनसे पूछेंगे। यदि उत्तर देने में सफल होता है कि हाँ ये एक वस्तु है सर, ये दो वस्तु है, ये तीन वस्तु है, तो इस प्रकार का हम लोग इन इसका सहारा लेकर, ठीक है, इसकी सहारा लेकर हम लोग क्या करते हैं, उनके अंदर संख्या की अवधारणा को विकसित करते हैं। तो इसलिए यही हुआ फ्रेंड, मूर्त वस्तु का हमने सहारा लेकर अमूर्त की तरफ हम लोग पहुँचे, ठीक है। तो ये हमारे मूर्त के मूर्त से अमूर्त की तरफ अवधारणा को स्पष्ट करता है। आगे गणित की शाखा रेखा गणित पूर्णतः प्रयोगशाला विधि पर आधारित होता है, ठीक है फ्रेंड। यह क्या है, पूर्णतः प्रयोगशाला विधि पर आधारित होती है। कहने का मतलब फ्रेंड, यह प्रश्न हमारे हमसे जो है निश्चित तौर से पूछा जा सकता है कि प्रयोगशाला विधि गणित के किस भाग के लिए, किस भाग के अध्ययन के लिए सबसे उपयुक्त मानी जाती है। तो हमारा आंसर होगा फ्रेंड कि गणित के रेखा गणित भाग के लिए, सॉरी गणित के रेखा गणित भाग के लिए प्रयोगशाला विधि सबसे उपयुक्त विधि मानी जाती है, ठीक है। और ये किन सिद्धांतों पर कार्य करती है, तो तीन महत्वपूर्ण सिद्धांतों पर कार्य करती है। कौन कौन से सिद्धांत हैं? करके सीखना, निरीक्षण से सीखना, मूर्त से अमूर्त की ओर सीखना। तो इन विधियों के सहारे से वह चीज़ों को सीखता है और अच्छे तरीके से उसके विषय में समझ विकसित करता है। तो इस चीज़ को आप याद रखिएगा पुनः फ्रेंड कि गणित की रेखा गणित, रेखा गणित या पूर्णतः वह प्रयोग पर कहने का फ्रेंड क्या होता है, अब ये रेखा गणित के लिए क्यों प्रयोगशाला पर आधारित होता है, क्योंकि रेखा गणित में क्या करता है, हम बच्चों को चीज़ों को प्रयोग करके सिखाते हैं। जैसे हमने इसको बिंदु के बारे में बताया तो बिंदु की हम उसको प्रयोग बताएंगे, मतलब बिंदु का उसको हम एग्जाम्पल के थ्रू से विभिन्न प्रकार से बिंदु के बारे में बताएंगे। जैसे हम उसको बताएंगे कि बिंदु के क्या होता है कि बिंदु की को एक डॉट के थ्रू जो हम लोग प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। और इसके लिए क्या करता है, एक हम अंग्रेजी के कैपिटल अक्षर का प्रयोग करते हैं जिनके माध्यम से बिंदु को दिखाते हैं। और इसकी न तो लंबाई होती है न तो चौड़ाई होती है, मतलब ये नो डायमेंशन, मतलब इसमें न तो लंबाई न तो चौड़ाई न तो ऊंचाई होती है, केवल एक पॉइंट के रूप में हम इसको दर्शाते हैं। इस प्रकार से एक प्रयोग के माध्यम से इसमें दिखाया जाता है। लाइन पढ़ाना, रेखा पढ़ाना हुआ तो भी हम प्रयोग के द्वारा दिखाएंगे, मतलब उसका प्रयोग करेंगे, लाइन का फिगर बनाएंगे और उसके बाद लाइन के चिन्ह को बनाएंगे, लाइन को किस प्रकार से दर्शाते हैं, लाइन की परिभाषा क्या होती है, इस प्रकार से जो उनको समझाते हैं। रेखाखंड के बारे में बताते हैं, किरण के बारे में बताते हैं, मतलब जो भी अवधारणाएं उन्हें बतानी है, चाहे कोण हो गया, उसके बाद और भी ज्यामितीय आकृति हो गई, तो बेसिकली जो है रेखा गणित के शिक्षण के लिए यह विधि सबसे उपयुक्त मानी जाती है। खेतों का क्षेत्रफल, मतलब जो भी हमारे जो है टू डी फिगर होते हैं, जैसे मतलब जो लंबाई चौड़ाई, सॉरी आयत या वर्ग या चतुर्भुज, इनके बारे में अगर बताना हुआ तो भी इसकी सहारा लेते हैं। ज़मीन के क्षेत्रफल, बैंकिंग प्रणाली, शिक्षा सॉरी बैंकिंग प्रणाली आदि का शिक्षा शिक्षा में प्रयोगात्मक विधि पर आधारित होती है। कहने का मतलब फ्रेंड क्या होता है, इन सभी के अध्ययन में जो है इन सभी को की अवधारणा को स्पष्ट करने के लिए हम इस विधि का सहारा लेते हैं और इस विधि के द्वारा हम लोग इन तथ्यों के संबंधित सारे जो समस्याएं होती हैं उनका समाधान हम लोग ईजिली जो है कर पाते हैं। चाहे वह किसी भी मतलब बच्चे किसी भी मतलब क्षेत्र विशेष का जो क्षेत्रफल निकालना हुआ, या ज़मीन का क्षेत्रफल निकालना हुआ, या कोई भी बैंकिंग प्रणाली, जैसे मान लीजिए बैंकिंग प्रणाली का मतलब यहाँ पर तात्पर्य फ्रेंड कि हल्के फुल्के जो बैंकिंग कैलकुलेशन होते हैं उनको भी इसके अंतर्गत हम लोग सम्मिलित कर सकते हैं। क्योंकि क्या होता है कि ये जो होते हैं ये गणित के एक आधारभूत तत्व होते हैं। जैसे ये बैंकिंग क्षेत्र में किनको रखेंगे, जोड़ना घटाना गुणे भाग, तो ये अवधारणा एक बेसिक समझ होती है, तो वह भी इसके द्वारा हम लोग पहले से विकसित कर पाते हैं। तो इन सभी को जो है हम लोग प्रयोगात्मक विधि पर के द्वारा जो है हम लोग शिक्षण करने में सफल होते हैं। तो ये तो बात होगी प्रयोगात्मक विधि के बारे में डिटेल में। अब कुछ इसके महत्व के बारे में बात करेंगे और कुछ इसके दोष के बारे में बात करेंगे, तब जाकर हमारी अवधारणा पूरी तरीके से कंप्लीट होगी। चलिए इसके महत्व के बारे में देखते हैं। तो पहला महत्व क्या होता है फ्रेंड कि बालक करके सीखता है। ये बात तो आप लोगों ने जान ली है कि बालक करके सीखता है, पूरी तरीके से आप लोग समझ गए होंगे और पूरी तरीके से ये जो आपके इसके लिए इसके संबंध में जो आपका जो डाउट होगा वो पूरी तरीके से क्लियर होगा कि बालक वास्तव में चीज़ों को करके सीखते हैं। अगला, बालक में कौशलात्मक गुण का विकास होता है। तीसरा, बालक सत्य परिणाम तथा सत्य परिणाम पर विश्वास करना सीखता है। बालक को अस्थायी ज्ञान प्राप्त होता है। चलिए एक एक करके इनके बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं। बालक करके सीखता है, इसको तो आप समझ चुके हैं, इसमें कुछ भी समझाने के लिए बचा नहीं है। अगला, बालक में कौशलात्मक गुण का विकास होता है, अर्थात उसमें क्या होता है फ्रेंड कि जब वह किसी कार्य को करता है, करने के पश्चात सीखता है, तो उसमें क्या होता है, एक विशेष प्रकार के कौशल का विकास होता है। मतलब उस कार्य को करने के प्रति जो शुद्धता है या जो तीव्रता है वो उसके अंदर विकसित होती है, जो क्या करते हैं उसके कौशल का रूप ले लेती है। आगे, बालक सत्य परिणाम पर विश्वास करना सीखता है। मतलब क्या होता है कि वह किसी भी सिद्धांत, किसी भी थियरी के बारे में पूरी तरीके से उसके जांच और उसके निष्कर्ष तक पहुंचने के लिए विभिन्न प्रकार के उद्देश्यों के माध्यम से चीज़ों को सीखता है। बालक में अस्थायी ज्ञान प्राप्त होता है। मतलब फ्रेंड कहता है इस विधि द्वारा बालक जो कुछ भी सीखता है वह बिल्कुल अस्थायी होता है। तो ये थे इसके कुछ महत्वपूर्ण गुण। अब जानेंगे इसके जो है दोष के बारे में, क्योंकि जब हम दोष पढ़ेंगे तभी यह चीज़ हमारा क्लियर होगा। चलिए इसके दोष के बारे में भी समझते हैं। चलिए एक एक करके इसके दोष के बारे में पढ़ेंगे क्योंकि ये विधि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए, तो सभी विषयों के सभी विषय जो है इस विधि के द्वारा पढ़ाए नहीं जा सकते। यह इस विधि का पहला दोष है कि जितने भी विषय हैं सभी विषयों के लिए हम इस विधि का प्रयोग नहीं कर सकते। केवल गणित हो या विज्ञान हो, ऐसे प्रयोगात्मक विषय को जो है इस विधि द्वारा हम लोग पढ़ा सकते हैं। ठीक है, ऐसे प्रयोगात्मक विषय द्वारा विधि द्वारा इस विषय को हम पढ़ा सकते हैं। ठीक है, समय अधिक लगता है क्योंकि इस प्रकार जब हम प्रयोग करेंगे, बार बार प्रयोगों द्वारा निष्कर्ष तक पहुँचेंगे तो क्या करेंगे, तो इस विधि में समय जो है अधिक लगेगा, क्योंकि एक बार प्रयोग करना, बच्चों को बताना, फिर क्या करना, उनके द्वारा निष्कर्ष निकलवाना, फिर उसका बार बार प्रयोग करके, प्रयोग करने के पश्चात जो त्रुटियों करते हैं उन त्रुटियों को दूर करना, तो इस प्रक्रिया में समय जो है बहुत ज़्यादा लग जाता है। तो कह सकते हैं यह अधिक खर्चीला होता है, अधिक टाइम टेकन होता है, क्योंकि समय इसमें बहुत ज़्यादा लगता है। तो ये भी इसका एक दोष होता है। शिक्षक के पास प्रयोग संबंधित संपूर्ण ज्ञान होना चाहिए। जो शिक्षक इस विधि के द्वारा शिक्षण कर रहा है उसमें इस विधि के उसमें क्या है कि विषय संबंधित संपूर्ण ज्ञान की जानकारी उसको, जो भी जो भी प्रयोग वो कर रहा है उससे संबंधित संपूर्ण जानकारी उसके पास होनी चाहिए। यदि अधूरी जानकारी के द्वारा वह इस विधि से शिक्षण करता है तो वह अपने उद्देश्य उद्देश्य की प्राप्ति नहीं कर पाएगा, जो इसका एक महत्वपूर्ण दोष बन जाएगा। आगे प्रयोग के लिए संसाधन जुटाने पड़ते हैं। कोई भी ए, कोई भी टॉपिक यदि हम इस विधि के द्वारा पढ़ाते हैं या शिक्षण करवाते हैं तो उसके लिए हमें क्या है, कुछ विशेष संसाधनों की आवश्यकता होती है। तो संसाधनों का का भी जो है इस्तेमाल, उपयोग जो है इसमें अत्यंत आवश्यक होता है। तो संसाधन भी इसके दोष होते हैं कि ज़रूरी नहीं हो हर जगह हमें पर्याप्त संसाधन मिल पाएँ, तो संसाधन का भी अभाव के कारण यह विधि जो है दोषपूर्ण बन जाती है। तो ये था फ्रेंड, ये हमारा जो है आज का क्लास जिसमें हम लोगों ने डिस्कस किया है प्रयोगशाला विधि के बारे में। एक बार हल्का सा इसका क्विक रिवीजन ले लेते हैं क्योंकि यह विधि बेहद इंपॉर्टेंट है और यहाँ से प्रतिवर्ष परीक्षा में प्रश्न बन रहे हैं, इसलिए इसलिए आप लोग एक बार इसका रिवीजन कर लीजिए। उसके बाद कल की क्लास में हम लोग अगली विधि के बारे में चर्चा करेंगे। चलिए एक बार इसका ओवरव्यू ले लेते हैं, उसके बाद चलिए देख लेते हैं प्रयोगशाला विधि के बारे में। तो प्रयोगशाला विधि क्या होती है फ्रेंड? यह विधि प्रयोगशाला विधि वह विधि है जिसमें शिक्षक छात्रों को तथ्यों, नियमों और सिद्धांतों का ज्ञान करवाता है। बालक बाद में शिक्षक छात्रों को नियमों अथवा सिद्धांतों के को प्रयोग द्वारा सिद्ध करने की विधि को बताता है। इसके बाद छात्र इसका प्रयोग करते हैं और समय समय पर शिक्षक जो होता है वह छात्रों की मदद भी करता है। अंत में अंत में बालक क्या करते हैं, प्रयोगों द्वारा नियमों सिद्धांतों को नियमों सिद्धांतों को सत्यता की जांच भी करते हैं कि क्या जो नियम शिक्षक के द्वारा बताया गया वह सत्य है, ये क्या वह अपने सिद्धांतों पर खरा उतर रहा है कि नहीं उतर रहा है, इसकी जांच भी बच्चों के द्वारा की जा सकती है। आगे प्रयोगशाला विधि वास्तव में आगमन विधि का भी विस्तृत रूप होता है कि वहाँ पर भी क्या उदाहरणों और नियमों का सहारा लिया जाता था, तो यहाँ पर भी उचित लिया जाता है, कह सकते हैं इसका एक विस्तृत रूप होता है। जहाँ छात्र स्वयं करके सीखता है। बालक जो है छोटे छोटे प्रयोगों के माध्यम से जो है किसी बड़े निष्कर्ष पर पहुँचता है। कैसे पहुँचता है आप लोगों ने जान लिया है। गणित की प्रयोगशाला का अर्थ है नाप तौल के कार्य स्वयं करके सीखने से अंतः अतः प्रयोगशाला विधि द्वारा एक बालक जो है स्वयं करके करके ज्ञान अर्जित करता है। फिर क्या होता है, प्रयोगशाला विधि का जो मुख्य उद्देश्य, प्रयोगशाला प्रयोगशाला विधि गणित शिक्षण की एक महत्वपूर्ण विधि इसलिए बन जाती है क्योंकि इसमें क्या करता है, बालक जो है स्वयं कार्य करके ज्ञान अर्जित करता है, इसलिए यह विधि बहुत ही महत्वपूर्ण बन जाती है।
देखिए, यह कुछ महत्वपूर्ण सिद्धांतों पर कार्य करता है। ये सिद्धांत हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कौन कौन से सिद्धांत है? करके सीखना, निरीक्षण से सीखना, मूर्त से अमूर्त की ओर, ठीक है। करके सीखना, निरीक्षण से सीखना, मूर्त से अमूर्त की ओर सीखना, ठीक है। और गणित की किस शाखा के लिए सबसे महत्वपूर्ण विधि मानी जाती है? तो रेखा गणित के लिए यह एक महत्वपूर्ण विधि मानी जाती है। रेखा गणित शिक्षण के लिए यह सबसे बेस्ट विधि मानी जाती है, ठीक है। कुछ इसके महत्वपूर्ण गुण हैं, जैसे ये करके सीखने पर बल देता है, कौशलात्मक गुणों का विकास करता है, सत्य और परिणाम, सत्य परिणाम पर तथा विश्वास करना सिखाता है, अस्थायी ज्ञान की प्राप्ति होती है। कुछ दोष भी इसके हैं, जैसे इस विधि द्वारा जो इस विधि द्वारा सभी विषयों को पढ़ा नहीं पढ़ाया जा सकता है, समय अधिक लगता है और शिक्षक को इस विधि मतलब विषय संबंधित संपूर्ण ज्ञान होना चाहिए और संसाधन की आवश्यकता इसमें होती है, संसाधनों के अभाव में यह विधि पूर्ण नहीं होती है। तो ये था फ्रेंड आज का हमारा क्लास, जिसमें हम लोगों ने कंप्लीट रूप से प्रयोगशाला विधि के बारे में चर्चा की है। तो आई होप आप लोगों को क्लास पसंद आया होगा। मिलेंगे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए best of luck, thank you, good bye.